नमस्कार मित्रों, मैं संजीव कुमार एक बार फिर से आप सभी का संगीत में हिंदी चैनल में स्वागत करता हूँ। आज हम लेकर आए हैं कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए हिंदी गद्य के विकास से संबंधित प्रश्न। और हिंदी गद्य के विकास से संबंधित प्रश्नों के लगभग एक सौ बहत्तर प्रश्नों के उत्तर आज हम आपको बताएँगे। तो देखिए, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए और यदि हमारे द्वारा पढ़ाया गया आपको पसंद आता हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों में सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यही हमारा मोटिवेशन है। तो आगे देखिए, तो अब प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है, भाषा योग वशिष्ठ के लेखक कौन है? तो भाषा योग वशिष्ठ के लेखक राम प्रसाद निरंजनी हैं। दूसरा है, आधुनिक काल की दो प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? तो आधुनिक काल की दो प्रमुख विशेषताएं यथार्थवादी चित्रण, राष्ट्रीयता की भावना है। अगला है प्रश्न नंबर तीन, प्रगतिवादी युग की दो विशेषता बताइए। तो प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं साहित्य पर मार्क्सवाद का प्रभाव और शोषण के प्रति विद्रोह। चौथा प्रश्न आपका है, किसी एक रिपोर्ताज लेखक का नाम बताइए। तो एक रिपोर्ताज लेखक विष्णु प्रभाकर हैं। और पांचवां प्रश्न आपके बुक में जो है वो शुक्लोत्तर युग की समय सीमा क्या है? तो शुक्लोत्तर युग की समय सीमा जो है वह 1938 से लेकर के 1947 तक है। अगला प्रश्न है आपका छठवां, बालबोधिनी के संपादक कौन है? तो बालबोधिनी जो पत्रिका है उसके संपादक भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। एक संस्मरण लेखक, सातवां प्रश्न है, लेखक का नाम बताना है। तो एक संस्मरण लेखिका जो है वो आपके महादेवी वर्मा हैं तथा लेखक जो है वह पद्म सिंह सर वर्मा हैं। और शुक्लोत्तर युग के साहित्यकार का नाम बताना है। आठवां प्रश्न, शुक्लोत्तर युग के साहित्यकार हरि प्रसाद द्विवेदी हैं। और नौवां प्रश्न है आपका, कोई दो आत्मकथा लेखक का नाम बताइए। तो दो आत्मकथा लेखक आपके हरिवंश राय बच्चन और राजेंद्र प्रसाद हैं। अगला दसवां प्रश्न है आपका, गद्य और पद्य में अंतर बताइए। तो गद्य जो होता है वह लय, छंद, ताल से मुक्त विचार प्रधान रचना होती है, जबकि पद्य लय, ताल, छंद से युक्त भाव प्रधान रचना होती है। अगला प्रश्न है आपका कि हिंदी के दो प्रसिद्ध विचारात्मक लेखक का नाम बताना है। तो हिंदी के दो प्रसिद्ध विचारात्मक लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और रामचंद्र शुक्ल हैं। तथा ये भी प्रश्न पूछा है, हिंदी के दो प्रसिद्ध उपन्यासकार का नाम। तो हिंदी के दो प्रसिद्ध उपन्यासकार प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला है, खड़ी बोली के चार उन्नायकों के नाम आपसे पूछे हैं और देखिए उनकी रचना भी आपको बताते चल रहे हैं। तो चार उन्नायकों में इंशाअल्लाह का बहुत प्रसिद्ध प्रश्न है।
इनकी रचना है रानी केतकी की कहानी सदल मिश्र इन्होंने लिखा नासिकेतोपाख्यान, सदा सुखलाल ने सुख सागर लिखा है, लल्लू लाल ने प्रेम सागर लिखा है। तेरहवां प्रश्न है आपका, भारतेंदु के दो लेखक का नाम, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र और प्रताप नारायण मिश्र है। अगला चौदहवां प्रश्न है, द्विवेदी युग के दो कहानीकार का नाम बताइए, तो द्विवेदी युग के दो कहानीकार जयशंकर प्रसाद और चंद्र शर्मा गुलेरी हैं। और पंद्रहवां प्रश्न है आपका, रामचंद्र शुक्ल की गद्य की प्रमुख विधा निबंध तथा आलोचना में सर्वाधिक सफलता किसमें मिली रामचंद्र शुक्ल को? तो रामचंद्र शुक्ल को गद्य की जो दो प्रमुख विधा है, जिस निबंध और आलोचना में सर्वाधिक सफलता मिली। और सोलहवां प्रश्न है, hindi के दो प्रसिद्ध कहानी लेखक का नाम, तो hindi के दो प्रसिद्ध कहानी लेखक प्रेमचंद तथा तथा जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला प्रश्न है सत्रहवां, शुक्ल युग के दो के सर्वाधिक प्रसिद्ध उपन्यास लेखक का नाम बताए, तो शुक्ल युग के सबसे प्रसिद्ध उपन्यासकार प्रेमचंद हैं, जिनकी रचना है गोदान, गबन, ठीक ना। अगला है अठारहवां प्रश्न, शुक्ल युग के सशक्त आलोचक का नाम बताइए, तो शुक्ल युग के सशक्त आलोचक और निबंधकार रामचंद्र शुक्ल हैं। उन्नीसवां प्रश्न है आपका, शुक्ल युग की समय सीमा क्या है? तो शुक्ल युग की समय सीमा 1919 से लेकर के 1938 तक मानी जाती है। आप अपने किताब में प्रश्न को देखते जाइए, हम उत्तर आपको बताते चल रहे हैं। अगला प्रश्न है, देखिए शुक्ल युग को प्रसाद युग, प्रश्न है शुक्ल युग को किन किन नामों से जाना जाता है? तो शुक्ल युग को प्रसाद युग, प्रेमचंद युग, छायावाद युग आदि नामों से जाना जाता है। शुक्ल युग के दो प्रमुख गद्यकार का नाम पूछा है, तो शुक्ल युग के दो प्रमुख गद्यकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल और मुंशी प्रेमचंद जी हैं। बाईसवां प्रश्न है आपका, शुक्ल युग की प्रमुख विशेषता क्या है? तो शुक्ल युग की प्रमुख विशेषता प्रकृति का मानवीकरण चित्रण है और दूसरा रहस्यवादी भावना है। अगला तेईसवां प्रश्न है, वर्णात्मक निबंधों में किसी भी वर्णात्मक निबंध तथा विवरणात्मक निबंध में अंतर बताना है। तो वर्णात्मक निबंधों में किसी भी वर्णनीय वस्तु, स्थान, व्यक्ति, दृश्य आदि का निरीक्षण के आधार पर सरस एवं रमणीय वर्णन होता है, जबकि वर्णात्मक निबंध में प्राय ऐतिहासिक तथा सामाजिक घटनाओं, स्थानों, दृश्यों, यात्राओं तथा अन्य क्रियाकलापों का विवरण दिया जाता है। चौबीसवां प्रश्न है, शुक्ल युग के ऐसे दो निबंध लेखक का नाम बताइए जो कवि नहीं है। तो शुक्ल के ऐसे दो लेखक प्रेमचंद तथा रामचंद्र शुक्ल हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, श्याम सुंदर दास, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद तीन गद्य लेखक जिन्होंने मतलब ऐसे गद्य लेखकों का नाम बताइए जिन्होंने छायावाद और द्विवेदी युग दोनों में लेखन कार्य किया है। तो ऐसे लेखक श्याम सुंदर दास, प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, शुक्ल युग के दो नाटककार का नाम बताइए। तो शुक्ल युग के दो नाटककार जयशंकर प्रसाद तथा रामकुमार वर्मा हैं। तीसवां प्रश्न है, शुक्ल युग के दो प्रमुख हिंदी साहित्य के इतिहास कार का नाम बताइए। तो रामचंद्र शुक्ल और रामकुमार वर्मा हैं। द्विवेदी युग के दो प्रसिद्ध लेखक कौन हैं? तो द्विवेदी युग के दो प्रसिद्ध लेखक महावीर प्रसाद द्विवेदी और मैथिलीशरण गुप्त हैं। अगला प्रश्न है बत्तीसवां, शुक्ल युग के दो प्रमुख आलोचक कौन हैं? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी और जैनेन्द्र कुमार। तैतीसवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग की प्रमुख गद्य विधा का नाम बताइए। तो शुक्लोत्तर युग की प्रमुख गद्य विधा यात्रा साहित्य और संस्मरण है। चौतीसवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के दो कहानीकार लेखक का नाम बताइए। तो शुक्लोत्तर युग के दो कहानीकार लेखक जैनेन्द्र कुमार और विष्णु प्रभाकर हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के दो प्रमुख नाटककार उपेंद्रनाथ अश्क और रामकुमार वर्मा हैं। छत्तीसवां है, शुक्ल युग के दो निबंधकार, शुक्ल युग के दो निबंधकार आचार्य रामचंद्र, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी और जैनेन्द्र कुमार हैं। अगला है सैंतीसवां प्रश्न, शुक्ल युग के तीन एकांकीकार का नाम। तो शुक्ल युग के तीन एकांकीकार रामकुमार वर्मा, उपेंद्रनाथ अश्क तथा लक्ष्मी नारायण लाल है। अड़तीसवां प्रश्न है, हंस पत्रिका के संपादक का नाम बताइए। तो हंस पत्रिका के संपादक मुंशी प्रेमचंद हैं। और उनतालीसवां प्रश्न है, प्रेमचंदोत्तर शुक्लोत्तर युग के दो कहानीकार का नाम बताइए। तो प्रेमचंदोत्तर या शुक्लोत्तर युग के दो कहानीकार जैनेन्द्र कुमार और विष्णु प्रभाकर हैं। चालीसवां प्रश्न है, हिंदी गद्य की प्रमुख विधाओं के नाम बताइए और उनके लेखक। तो हिंदी गद्य के प्रमुख विधा कहानी, जिसके लेखकों में जयशंकर प्रसाद, जिन्होंने लिखा है आकाशदीप और इंद्रजाल, इनकी यह कहानी है। उपन्यास लेखकों में उपन्यास दूसरी जो है प्रमुख विधा है, जिसके लेखक प्रसिद्ध लेखक मुंशी प्रेमचंद हैं, जिन्होंने गोदान उपन्यास लिखा है, गबन लिखा है। अगला है निबंध, बड़ी ही प्रसिद्ध प्रमुख विधा है हिंदी गद्य की, तो रामचंद्र शुक्ल इसके लेखक हैं, जिन्होंने चिंतामणि लिखा है। अगला है नाटक, जयशंकर प्रसाद ने नाटक लिखा है, इनकी रचना है चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव सामनी, अजात शत्रु। अगला है एकांकी, एकांकीकारों में प्रसिद्ध एकांकीकार रामकुमार वर्मा हैं, जिन्होंने दीपदान एकांकी लिखा है, कक्षा नौ में आपने पढ़ा होगा।
अगला प्रश्न है, कलम का सिपाही किसकी जीवनी है? तो कलम का सिपाही मुंशी प्रेमचंद की जीवनी। देखिए, यह प्रश्न बहुत ही कंफ्यूजेड है और बहुत बार परीक्षा में आया है। कलम का सिपाही किसकी जीवनी है? वह प्रेमचंद की जीवनी है, लेकिन किसने लिखा है? तो अमृत राय ने लिखा है। अगला है, देखिए, बयालीसवां प्रश्न, एक यात्रा वृत्तांत लेखक का नाम बताइए। तो एक यात्रा वृत्तांत लेखक राहुल सांकृत्यायन है। तिरालीसवां प्रश्न है, आलोचना के क्षेत्र में दो प्रसिद्ध लेखक तो महावीर प्रसाद द्विवेदी और रामचंद्र शुक्ल हैं। शुक्लोत्तर युग के दो प्रमुख जीवनी लेखक का नाम बाबू गुलाब राय, इनकी रचना है मेरी असफलताएँ, और अमृत राय, इनकी रचना है कलम का सिपाही। पैंतालीसवां प्रश्न है, शुक्ल युग की दो प्रमुख विशेषताएँ, तो शोषण के प्रति विद्रोह की भावना, यथार्थ जीवन की महत्ता। तो देखिए, अगला है आपका प्रश्न सैतालीसवां, छियालीसवां वही भी है। अगला है छायावादोत्तर युगीन साहित्यकारों की प्रमुख की पहली पीढ़ी में कौन-कौन आते हैं और दूसरी पीढ़ी में कौन-कौन लेखक आते हैं। तो छायावादोत्तर युगीन साहित्यकार की पहली पीढ़ी में हजारी प्रसाद द्विवेदी तथा दूसरी पीढ़ी में हरिशंकर परसाई आते हैं। अड़तालीसवां प्रश्न है, हिंदी गद्य की दो प्रमुख विधा कहानी और नाटक है। अगला, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना का नाम बताइए। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है कल्पलता। पचासवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के प्रमुख गद्य लेखक का नाम। तो शुक्लोत्तर युग के प्रमुख गद्य लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी, जिन्होंने कल्पलता लिखा है। जैनेन्द्र कुमार, जिन्होंने त्यागपत्र उपन्यास लिखा है। अगला है प्रगतिवादी युग के लेखक का नाम और उनकी रचना बताइए। तो प्रगतिवादी युग के लेखकों में बेनी प्रसाद, रामवृक्ष बेनीपुरी, इनकी रचना गेहूं बनाम गुलाब है, और पंडित बेचन शर्मा उग्र, इनकी रचना अपनी खबर, बहुत प्रसिद्ध रचना है अपनी खबर, बहुत बार परीक्षा में आई है। बावनवां प्रश्न है, जहाज के पंछी के लेखक हैं इलाचंद जोशी। तिरपनवां प्रश्न है, दो आत्मकथा लेखक हरिवंश राय बच्चन और जयशंकर प्रसाद जी हैं। ध्रुव स्वामी और राजश्री के लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। पचपनवा है, अज्ञेय की रचना है कौन कौन? तो सुनहले सवाल और हरी घास पर क्षण भर। जयशंकर प्रसाद या प्रसाद युग के एक नाटककार का नाम, तो एक नाटककार जयशंकर प्रसाद स्वयं है, इसके अतिरिक्त हरिकृष्ण प्रेमी। अट्ठावनवां प्रश्न है, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है? तो आत्मकथा विधा की रचना है। इसके लेखक कौन है? तो हरिवंश राय बच्चन है। उनसठवां प्रश्न है, आधुनिक युग के समालोचक का नाम बताइए। तो आधुनिक युग के समालोचकों के नामों में आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी और महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं।
साठवां प्रश्न है, यात्रा साहित्य की प्रमुख रचना कौन सी है? तो यात्रा साहित्य की प्रमुख रचना मेरी यूरोप यात्रा है। राहुल सांकृत्यायन की रचना है मेरी यूरोप यात्रा। अगला है गद्य काव्य की प्रमुख विशेषता। गद्य काव्य यह छंद मुक्त कविता के गुणों से युक्त रचना होती है और दूसरी इसकी विशेषता है यह गद्य तथा काव्य के बीच की विधा होती है। अपनी खबर के लेखक पांडे बेचन शर्मा उग्र, संस्कृत के चार अध्याय के लेखक रामधारी सिंह दिनकर और आंधी के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का विकास करने वाले दो प्रमुख पत्रिका सरस्वती तथा काशी नागरी प्रचारणी सभा। ठीक ना, ये नागरी लिखा है, नगर, नागरी प्रचारणी सभा। अगला है उनहत्तरवां प्रश्न है, शुक्ल के दो जीवनी लेखक का नाम। तो शुक्ल युग के दो जीवनी लेखक बाबू गुलाब राय और विष्णु प्रभाकर हैं। अगला प्रश्न, शुक्ल युग के दो प्रमुख पत्रिका का नाम। तो शुक्ल युग की दो प्रमुख पत्रिका प्रभा जिसकी संपादिका महादेवी वर्मा हैं और हंस जिनके संपादक महा और मुंशी प्रेमचंद जी हैं। बहत्तरवां प्रश्न है, रेखा चित्र की प्रमुख रचना महावीर प्रमुख रचनाकार कौन है? तो रेखा चित्र के प्रमुख रचनाकार महादेवी वर्मा हैं तथा संस्मरण के प्रमुख रचनाकार पद्म सिंह शर्मा हैं। संस्मरण एक विधा है और रेखा चित्र भी एक विधा है। तो रेखा चित्र के महादेव वर्मा है, संस्मरण के पद्म सिंह शर्मा है। हिंदी गद्य गीत के प्रसिद्ध लेखकों में रामवृक्ष बेनीपुरी तथा वियोगी हरि आते हैं। वियोगी, वियोगी हरि की रचना है अंतर्नाद। अगला है रेखाचित्र। रेखाचित्र और संस्मरण में आपको अंतर बताना है। तो जो रेखाचित्र है, रेखाचित्र शब्द अंग्रेजी के स्केच शब्द का अनुवाद है। इसमें शब्दों की कलात्मक, कलात्मक रेखाओं द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा घटना के बाह्य तथा आंतरिक स्वरूप का शब्द चित्र इस प्रकार से अंकित होता है कि जैसे यथार्थ ही यथार्थ ही हो। जबकि संस्मरण का अर्थ होता है सम्यक स्मरण है। इसमें लेखक स्वयं अपनी अनुभव की हुई वस्तु, व्यक्ति तथा घटना का आत्मनीयता तथा कलात्मकता के साथ विवरण प्रस्तुत करता है। इसका संबंध प्राय महापुरुषों से होता है। पचहत्तरवां प्रश्न है, आत्मकथा और संस्मरण में अंतर बताइए। तो आत्मकथा स्वयं के द्वारा लिखी जाती है तथा आत्मकथा संस्मरणात्मक होती है। और आत्मकथा की विशेषता बताना है तो आत्मकथा स्वयं के द्वारा लिखी जाती है। दूसरा, आत्मकथा संस्मरणात्मक यानी याद के आधार पर होती है। अगला है सड़सठवां प्रश्न, जीवनी किसे कहते हैं? तो जीवनी दूसरों के द्वारा भी लिखी जाती है, लिखी जा सकती है, जबकि आत्मकथा स्वयं, जीवनी और आत्मकथा में अंतर ये अगला ये प्रश्न है सड़सठवां। तो जीवनी दूसरों के द्वारा भी लिखी जा सकती है, जबकि आत्मकथा स्वयं के द्वारा लिखी जाती है। जीवनी में किसी व्यक्ति के जन्म से मृत्यु तक क्रमबद्ध घटनाओं का वर्णन होता है, जबकि आत्मकथा में संस्मरण के अनुसार विवरण दिया जाता है। अगला है जयशंकर प्रसाद के उपन्यास का नाम बताइए। तो जयशंकर प्रसाद का उपन्यास है कंकाल, तितली और इरावती। विषय एवं शैली के अनुसार निबंध के जो चार भेद हैं वो कौन कौन से हैं? तो निबंध और शैली की दृष्टि से निबंध चार प्रकार के होते हैं, एक विचारात्मक, दूसरा भावात्मक, तीसरा वर्णात्मक, चौथा विवरणात्मक। अगला है परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक कौन है? तो परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। अगला है आपके कुछ प्रमुख विधा और इसके लेखक का नाम। कह रहे हैं कि विधाओं में जो है आपके नाटक जयशंकर प्रसाद जिनकी रचना धूस्वामिनी, निबंध जिनकी रचना जिनके लेखक रामचंद्र शुक्ल जिनकी रचना चिंतामणि है, आत्मकथा हरिशंकर हरिवंश राय बच्चन ने लिखा है, इनकी रचना है क्या भूलूं क्या याद करूं। अगला प्रिय प्रवास के लेखक हरिऔध हैं और आकाशदीप के लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठलुआ क्लब के लेखक बाबू गुलाब राय हैं और पंचपात्र के लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं। अगला प्रश्न है रस मीमांसा के लेखक रामचंद्र शुक्ल तथा अजात शत्रु के लेखक जयशंकर प्रसाद तथा रश्मिरथी के लेखक रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। अगला है गोदान के लेखक प्रेमचंद और सूरज का सातवां घोड़ा के लेखक धर्मवीर भारती तथा चिंतामणि के लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं। शुक्ल के दो प्रमुख समालोचक एवं इतिहास लेखक रामचंद्र शुक्ल और रामकुमार वर्मा हैं। प्रसाद के परवर्ती दो नाटककारों में रामकुमार वर्मा तथा उपेंद्रनाथ अश्क हैं। खून के छींटे के लेखक भगवत शरण उपाध्याय हैं तथा शिक्षा और संस्कृत के लेखक राजेंद्र प्रसाद जी हैं तथा अर्धनारीश्वर के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। आप प्रश्नों को अपनी किताबों में मिलाते चलिएगा, उत्तर हम बोलते चल रहे हैं। तो देखिए अगला है इक्यानवेवां प्रश्न आपका, त्रिवेणी के लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं तथा साधना के पथ पर के लेखक हरिभाऊ उपाध्याय और साहित्य और कला के लेखक भगवत शरण उपाध्याय हैं। अब आपका अगला बानवेवां प्रश्न है, दो यात्रा साहित्य लेखक का नाम बताइए। तो दो यात्रा साहित्य लेखक राहुल सांकृत्यायन बहुत ही प्रसिद्ध हैं।
और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला है जयप्रकाश भारती की रचना अनंत आकाश है तथा रामधारी सिंह दिनकर की रचना अर्धनारीश्वर है। चौरानवे प्रश्न है, त्यागपत्र के लेखक जन जैनेन्द्र कुमार तथा रश्मि रश्मि मानसा के लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं। अथाह सागर के जयप्रकाश भारती हैं। प्रबंध परिजात के लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं। छियानवेवां प्रश्न है, सरस्वती पत्रिका के प्रथम संपादक श्याम सुंदर दास हैं। यह द्विवेदी युग की पत्रिका है। अगला मतवाला पत्रिका के संपादक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। निन्यानवेवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के प्रमुख नाटककारों में रामचंद्र शुक्ल था उपेंद्रनाथ अश्क हैं। इंदुमती के लेखक किशोरीलाल गोस्वामी हैं। अगला एक सौ प्रश्न है कि इसमें कृति और लेखक देखिए कि तीर्थ सलील के लेखक पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं, भारतीय शिक्षा के राजेंद्र प्रसाद हैं, मंदिर और भवन भगवत शरण उपाध्याय की रचना है, बर्फ की गुड़िया जयप्रकाश भारती की रचना है। तो आगे देखिए, कुछ प्रश्न बार बार वही आ रहे हैं तो हमने कुछ प्रश्नों को छोड़ दिया है, अपनी किताब में आप मिलाते चलिएगा। एक सौ तीनवां प्रश्न है, दैनिक डायरी के लेखक का नाम तो सियाराम शरण गुप्त है। एक सौ चारवां प्रश्न है, जिनमें रचना और रचनाकार पूछा है, हिमालय की पुकार जयप्रकाश भारती ने लिखा है, खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय ने लिखा है, हिंदी साहित्य विमर्श पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी ने लिखा है। एक सौ आठवां प्रश्न है, राष्ट्र और राष्ट्रीय एकता के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। एक सौ ग्यारहवां है, अब देखिए नौ दस छोड़ दिया है, वही सेम प्रश्न आए हैं। मर्यादा पत्रिका के संपादक संपूर्णानंद हैं और ठूठाम के लेखक भगवत शरण उपाध्याय हैं। एक सौ चौदहवां प्रश्न है, क्या भूलूं क्या याद करूं, आत्मकथा विधा की रचना है। अथाह सागर के जो लेखक हैं वह जयप्रकाश भारती हैं तथा लहरों के राजहंस के लेखक मोहन राकेश हैं। एक सौ सोलहवां प्रश्न है आपका, एक प्रसिद्ध एकांकीकार का नाम, तो एक प्रसिद्ध एकांकीकार रामकुमार वर्मा है जिन्होंने दीपदान लिखा है। एक सौ अठारहवां प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को अर्धनारीश्वर निबंध किस विधा की रचना है, तो अर्धनारीश्वर निबंध विधा की रचना है। मेरी आ कॉलेज डायरी अर्धनारीश्वर जो है रामधारी सिंह दिनकर की रचना है और ये निबंध विधा है। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है, मेरी कॉलेज डायरी के लेखक धीरेन्द्र वर्मा है, बहुत प्रसिद्ध रचना है, बहुत बार परीक्षा में आई हुई है। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, जीवनी विधा के लेखक अमृत राय हैं और त्रिवेणी जो है, जो रचना है वह निबंध विधा की रचना है। मेरी यूरोप यात्रा के लेखक राजेंद्र प्रसाद हैं या राजेंद्र बाबू, आप कुछ भी कह सकते हैं। अगला एक सौ तेईसवां है, मैला आंचल के लेखक फणीश्वरनाथ रेणु हैं और रेवती के फूल, रेवती के फूल के लेखक रामधारी सिंह रेती के फूल हैं, ठीक ना? रे, रेवती नहीं, रेती। रेती के फूल जो हैं, ये रचना आपकी है, वह रामधारी सिंह दिनकर की। 124वां प्रश्न है, साहित्य और कला के लेखक भगवत शरण उपाध्याय हैं। 125वां है, आवारा मसीहा के लेखक विष्णु प्रभाकर जी हैं तथा कुटज के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। 11 वर्ष का समय रामचंद्र शुक्ल की रचना है। उसने कहा था, बड़ी ही प्रसिद्ध कहानी है चंद्रधर शर्मा कुलेरी की। अगला है सूरज का सातवां घोड़ा के लेखक धर्मवीर भारती हैं। एक सौ अट्ठाईसवां प्रश्न इंदुमती के लेखक किशोरीलाल गोस्वामी हैं। माटी की मूर्ति के लेखक राम वृक्ष बेनीपुरी और साहित्यालोचन के लेखक श्याम सुंदर दास, ठलुआ क्लब के लेखक बाबू गुलाब राय हैं। अगला प्रश्न है, दुनिया रंग बिरंगे के लेखक जयप्रकाश भारती तथा अनामदास का पोथा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है। चिंतामणि रामचंद्र शुक्ल की रचना है। आजाद शत्रु जयशंकर प्रसाद की रचना है। खून के छींटे भगवत शरण उपाध्याय की रचना है। पैरों में पंख बांधकर रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, रस मीमांसा रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, तितली जयशंकर प्रसाद ने लिखा है, अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है और गांधी जी की देन राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, लेखक जयशंकर प्रसाद, इनकी रचना एक घूंट और पद्मलाल पुन्नालाल पंचपात्र लिखे हैं। राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है शिक्षा और संस्कृत, जयप्रकाश भारती ने लिखा है अनंत आकाश। आपके पे, मतलब किताब में प्रश्न है, किसी एक रचनाकार का नाम बताइए, तो आपको हमने सब बताया। आगे देखिए, इसी प्रकार से एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, भोर का तारा के लेखक हैं जगदीश चंद्र माथुर। भाषा और विज्ञान भोलानाथ तिवारी ने लिखा है। पतितों के देश में रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। मृग नयनी वृंदावन लाल वर्मा ने लिखा है। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, मकरंद बिंदु जयप्रकाश भारती ने लिखा है। इंद्रजाल जयशंकर प्रसाद ने लिखा है। झांसी की रानी वृंदावन लाल वर्मा ने लिखा है। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, हिमालय की पुकार जयशंकर जयप्रकाश भारती ने लिखा है। गेहूं और गुलाब रामवृक्ष बेनीपुरी ने लिखा है। मेरी असफलताएं बाबू गुलाब राय ने लिखा है। कलम का सिपाही रचना जो है वह अमृत राय ने लिखा है और किसकी जीवनी है? प्रेमचंद की। अगला देखिए, एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, गद्य साहित्य का विविध रूपों में विकास आधुनिक काल में हुआ, यानी किस काल में हुआ? तो आधुनिक काल में हुआ। और प्रेमचंद अपने घर में जीवनी विधा या के लेख, लेखिका कौन है? तो शिवरानी देवी हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी बाणभट्ट की आत्मकथा अनामदास का पोथा इनकी रचना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा है बाणभट्ट की आत्मकथा तथा अनामदास का पोथा, ये अलग अलग रचनाएं हैं।
आत्मकथा मतलब और अनामदास का पोथा। अगला है आपका किन्नर के रेस में यात्रा साहित्य विधा की रचना है। यशपाल की रचना है झूठा सच तथा दिव्या। और एक नाटककार आपके जो हैं वह मोहन राकेश हैं। आवारा मसीहा जीवनी विधा की रचना है, बहुत बार पूछा जाता है, इसके रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं। अगला है गांधी जी की रेन कृति जो है वह राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है। किन्नर के रेस में कृति जो है वह राहुल सांकृत्यायन ने लिखा है। एक सौ सैतालीसवां प्रश्न है, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय की रचना इंडिया इन कालिदास है। बाण भट्ट की आत्मकथा के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं या इनका उपन्यास है। क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। और उजली आग के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं तथा तीर्थ सलील के लेखक पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी हैं और एक घूंट के लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। एक सौ तिरपनवां प्रश्न है, प्रायश्चित के लेखक भगवती चरण वर्मा जी हैं। एक सौ पचपनवां प्रश्न है, देश पत्रिका के संपादक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। एक सौ छप्पनवां है, बिखरे पन्ने पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी ने लिखा है। रेती के फूल रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। एक सौ सत्तावनवां प्रश्न है, डायरी विधा के लेखक धीरेन्द्र कुमार वर्मा जी हैं। एक सौ उनसठवां प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के एक पत्रिका और उसके संपादक, तो शुक्लोत्तर युग के एक पत्रिका प्रतीक जिसके संपादक सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हैं। देखिए हमारे द्वारा पढ़ाया गया आपको वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके आप अवश्य बताइएगा। अब एक सौ साठवां प्रश्न है, मिट्टी की ओर के लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर। पथ के साथी संस्मरण विधा की रचना है। एक सौ चौसठवां प्रश्न है, शेखर एक जीवनी के लेख किस विधा की रचना है? तो उपन्यास विधा की रचना है। भेंट वार्ता विधा जो है वह राजेंद्र प्रसाद राजेंद्र यादव की रचना है। और देखिए राजेंद्र यादव अलग हैं और राजेंद्र प्रसाद अलग हैं। यहाँ देखिए भेंट वार्ता जो रचना है वह राजेंद्र यादव की रचना है। एक सौ सड़सठवां प्रश्न है, एक महिला कहानीकार कौन है? तो शिवानी आधुनिक युग की कहानीकार हैं। और रेशमी टाई जो है वह एकांकी विधा की रचना है। भूले बिसरे चित्र के लेखक भगवती शरण भगवती शरण वर्मा हैं, चरण वर्मा। और अगला है एक सौ इकहत्तरवां प्रश्न आपका, व्हाट पीपल के रचयिता हरिवंश राय बच्चन हैं। और एक सौ बहत्तरवां प्रश्न है, यात्रा के पन्ने राहुल सांकृत्यायन की रचना है, जो कि यात्रा साहित्य की रचना है। तो इस प्रकार से आपने देखा कुल एक सौ बहत्तर प्रश्नों के उत्तर। अब हम एक नए वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।